नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का एएसएल परिवार की इस लेटेस्ट क्लास में। आज हम सॉल्व करेंगे आपकी प्रश्नावली 14.3 के क्वेश्चंस को। कल की क्लास में हमने यह देखा था कि वर्गीकृत बारंबारता वंटन की माध्यिका किस तरह से निकाली जाती है। उसके अलावा हमने एक चीज़ और सीखी थी जिसको बोलते थे हम संचयी बारंबारता। तो पहले हम आज की क्लास में संचयी बारंबारता के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, फिर प्रश्नावली 14.3 के बाकी के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। हमने कल यह देखा था कि संचयी बारंबारता दो प्रकार की होती है। संचयी बारंबारता जो है वो दो प्रकार की होती है। एक तो है आपका से कम संचयी बारंबारता और सेकंड है आपका से अधिक संचयी बारंबारता। आज पहले हम यह डिस्कशन करेंगे कि से कम और से अधिक संचयी बारंबारता क्या होती है। ठीक है, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कि माना कुछ बच्चों का क्लास टेस्ट लिया गया, ठीक है, तीस बच्चों का क्लास टेस्ट लिया, उनके पचास नंबर का वो टेस्ट था। उन उन बच्चों के जितने मार्क्स आए उसको, उससे हमने एक वर्गीकृत आ, क्या कहते हैं बारंबारता बंटन बनाया जो कुछ इस प्रकार रहा होगा। जीरो से दस मैंने पहला ले लिया, दस से बीस दूसरा लिया, बीस से तीस तीसरा वर्ग है, तीस से चालीस आपका चौथा वर्ग है और चालीस से पचास आपका पांचवा वर्ग है। और इसमें विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? ये आपकी एक क्या बोलते हैं वर्गीकृत बारंबारता वंटन आपका ये है, जो क्या दिखाता है कि एक क्लास में 50 बच्चे थे, उनका एक टेस्ट लिया गया, नहीं नहीं सॉरी, एक क्लास में 30 बच्चे थे, उनका एक टेस्ट लिया गया, टेस्ट के जो मार्क्स थे वो 50 मार्क्स थे, उन बच्चों के जो मार्क्स आए उससे हमने एक वर्गीकृत बारंबारता वंटन बनाए, मतलब जीरो से लेके 10 नंबर तक दो बच्चों के मार्क्स आए, दस से लेके बीस बच्चों तक आठ बच्चों के मार्क्स आए, बीस से लेके तीस तक पंद्रह बच्चों के मार्क्स आए, तीस से लेके चालीस तक दो बच्चों के मार्क्स आए और चालीस से लेके पचास तक पाँच बच्चों के मार्क्स आए। ठीक है, अब हमें इससे से अधिक और से कम संचयी बारंबारता बनानी है। से अधिक और से कम संचयी बारंबारता बनाती हैं, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, किसे बोलते हैं, एक बार हम देखते हैं। जो संचयी बारंबारता हमने कल बनाई थी वो से कम प्रकार की संचयी बारंबारता ही थी। अब देखो क्या क्या करना है हमें। पहले हम बनाते हैं से कम संचयी बारंबारता। से कम संचयी बारंबारता में वर्ग की ऊपरी सीमा काम आती है। से कम संचयी बारंबारता में हम वर्ग की ऊपरी सीमा को काम में लेते हैं और से अधिक में हम वर्ग की निचली सीमा को काम में लेते हैं। निचली या प्रारंभिक सीमा मान लो। ठीक है, इससे मतलब क्या हुआ अभी समझते हैं। ये देखो अब क्या है, ये जीरो से लेके दस तक दो बच्चों के मार्क्स आए। ध्यान से समझना, जीरो से लेके दस तक दो बच्चों के मार्क्स आए। हमने क्या, मुझे से कम संचयी बारंबारता बनानी है। ठीक है, से कम संचयी बारंबारता में मैं ऊपरी वर्ग की ऊपरी सीमा को उपयोग में लेता हूं, इसको भी मतलब अभी हम समझ लेंगे। इससे मुझे से कम संचयी बारंबारता बनानी है। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि दस से कम दो बच्चों के मार्क्स आए, दस से कम, क्या ऐसा लिखा जा सकता है क्या? ध्यान से देखो और समझो। दस से कम कितने बच्चों के मार्क्स आए? दो बच्चों के मार्क्स आए। और यदि मैं लिखूं बीस से कम, बीस से कम कितने बच्चों के मार्क्स आए? बीस से कम आठ प्लस दो दस बच्चों के मार्क्स आए। आठ प्लस दो बराबर दस बच्चों के मार्क्स आए। अब यदि मैं बोलूं तीस से कम, तीस से कम कितने बच्चों के मार्क्स हैं? तीस से कम बच्चों के मार्क्स हैं पंद्रह प्लस आठ प्लस दो मतलब दस और आ, क्या कहते हैं पंद्रह पच्चीस बच्चों के मार्क्स हैं। कितने बच्चों के मार्क्स हैं? पच्चीस बच्चों के मार्क्स हैं। कितने कम? तीस से कम। पर क्या तीस से कम के लिए मुझे ये तीनों को जोड़ना ज़रूरी है? कैसे? पंद्रह प्लस आठ प्लस दो आपके पच्चीस हो गए। पर मैंने आठ प्लस दो को तो पहले से ही जोड़ा हुआ है तो यदि मैं पंद्रह को सीधा पच्चीस में जोड़ दूँ तो क्या भी मेरा आंसर आ जाएगा? यदि मैं दस प्लस पंद्रह कर दूँ सीधा तो क्या सीधा पच्चीस मेरा आंसर आ जाएगा क्या? बात को समझे नहीं समझे? से कम संचयी बारंबारता और जो कल संचयी बारंबारता पड़ी थी उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों एक ही है। से कम हम उसे क्यों बोलते हैं उसका मैं कारण आपको बता देता हूँ कि ये क्या है, दस से कम दो होंगे, बीस से कम कितने होंगे, आठ प्लस दो दस, बीस से कम दस हो गए, तीस से कम क्या होगा, पंद्रह प्लस आठ प्लस दो मतलब पच्चीस। और कल हमने यही तो किया था जब हमने इसकी संचयी बारंबारता निकाली थी, कैसे निकाली थी, दो को यहाँ लिख दो, दो में आठ को जोड़ो तो आपको दस मिलेगा, दस में पंद्रह को जोड़ो तो आपको पच्चीस मिलेगा, पच्चीस में दो को जोड़ो तो आपको सत्ताईस मिलेगा, सत्ताईस में तीन को जोड़ो तो आपको तीस मिलेगा। ऐसे ही कल हमने संचयी बारंबारता निकाली थी ना, सेम प्रोसेस हम यहाँ पे कर रहे हैं। दस से कम दो बच्चे, बीस से कम आठ प्लस दो दस बच्चे, तीस से कम पंद्रह प्लस आठ प्लस दो पच्चीस बच्चे, या पंद्रह प्लस दस पच्चीस बच्चे, चालीस से कम, चालीस से कम कितना होगा, ये चालीस है, इन सबको जोड़ लो, यहाँ से लेके यहाँ तक पहले ही पच्चीस जोड़ा हुआ है, पच्चीस में दो और जोड़ दो, मतलब पच्चीस प्लस दो बराबर सत्ताईस। अगला क्या है, पचास से कम, पचास से कम कितना होगा, इन सबको जोड़ दो, यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने पहले से सत्ताईस जोड़ा हुआ है, उसमें तीस और जोड़, तीन और जोड़ देता हूं, मतलब सत्ताईस प्लस तीन बराबर तीस। बात को समझे नहीं समझे? ये क्या है आपसे, ये है आपसे से कम प्रकार की संचयी बारंबारता। ये क्या है, से कम प्र, प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन। क्या है, से कम प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन, समझ गए। महत्वपूर्ण बात क्या है, से कम प्रकार की संचयी बारंबारता में वर्ग की ऊपरी सीमा उपयोग में आती है। ये आपका वर्ग है, ये से कम प्रकार की संचयी बारंबारता है। कौन सी सीमा यूज में आई है, ऊपरी, ऊपरी मतलब दस, दस को प्रयोग किया है, बीस का प्रयोग किया है, तीस का प्रयोग किया है, चालीस का प्रयोग किया है, पचास का प्रयोग किया है। बात समझ में आ गई? ठीक है। संचयी बारंबारता कैसे बनाते हैं, से कम प्रकार की, जोड़ते चलो, पहले दो लिख लो, दो में दस को जोड़ो दो में आठ को जोड़ो तो दस आ जाएगा, दस को पंद्रह में जोड़ो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस को दो में जोड़ो सत्ताईस आ जाएगा, सत्ताईस को तीन में जोड़ो तीस आ जाएगा। ये क्या है आपकी? ये है सेकम प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन। याद करने की बात जो चीज हमें याद रहनी चाहिए वो है कि इसमें ऊपरी सीमा काम में आती है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? अब हम एक काम और करते हैं, हम अब हम से अधिक प्रकार की भी संचयी बारंबारता बंटन बनाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। चलिए ठीक है, देख पा रहे हो उस टेबल को। अब हम क्या करते हैं, से अधिक प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन बनाते हैं। ये क्या है आपका? ये है वर्ग। ये क्या है? संचयी बारंबारता। ठीक, किस प्रकार की बनानी है? से अधिक प्रकार की बनानी है। से अधिक प्रकार की में वर्ग की निचली सीमा उपयोग में आती है। क्यों आती है अभी हम समझेंगे। देखो, से अधिक का मतलब हो गया जीरो से अधिक। से अधिक का मतलब क्या हुआ? जीरो से अधिक, जीरो से अधिक। अगर आपको अधिक लेना है तो आप नीचे से स्टार्ट करोगे जीरो से अधिक, आपको कम लेना है ऊपर से स्टार्ट करोगे दस से कम। ठीक है, जीरो से अधिक कितना होगा? इन सबका योग, इन सबका योग कितना है? तीस। इन सबका योग कितना है? तीस। कितना मान आ गया? ये मान आपका आ गया तीस। ठीक है, फिर क्या लोगे? फिर लोगे दस से अधिक। इसके बाद क्या आएगा आपका? बीस से अधिक। इसके बाद क्या आएगा आपका? तीस से अधिक। और लास्ट आपका आएगा चालीस से, जीरो से दस से बीस से तीस से चालीस से।
ये क्या है? से अधिक प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन है, इसलिए से अधिक प्रकार से की संचयी बारंबारता बंटन में हमेशा वर्ग की प्रारंभिक सीमा या वर्ग की निचली सीमा प्रयोग में आती है। मान निकालना स्टार्ट करो, ज़ीरो से अधिक कितने हैं? सारे के सारे हैं। दस से अधिक कितने हैं? इस दो को हटा दो, मतलब ये आपका आ गया तीस माइनस दो बराबर अट्ठाईस। ठीक है, तीस माइनस दो बराबर अट्ठाईस। और और क्या निकालना है आपको? बीस से अधिक निकालना है। बीस से अधिक मतलब ये सारे के सारे, ये सारे के सारे कितने हो गए? ये आपके हो गए पंद्रह प्लस दो प्लस तीन बराबर बीस, ये आपके हो गए बीस। आगे देखो तीस से अधिक, तीस कहाँ है? तीस ये रहा, इससे अधिक कितने आएँगे? दो प्लस पाँच, ये आपके हो गए दो, दो प्लस तीन पाँच। आगे देखो चालीस से अधिक, चालीस से अधिक क्या है आपका? तीन। ये क्या हो गई आपकी? ये हो गई से अधिक प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन। एक बार देख लो, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके बताओ। ठीक है, ये आपकी हो गई से अधिक प्रकार की संचयी बारंबारता बंटन। पर आपका सवाल आएगा कि सर ये तो पाँच थे आपने जोड़ लिए, अगर ऐसे सौ नंबर होते तो ऐसे सारे थोड़ी जोड़ेंगे हम। अगर नीचे मान लो ऐसे ये पाँच की जगह बीस पच्चीस दे रखे होते और बड़े बड़े नंबर्स दे रखे होते, तब ऐसे सारे जोड़ थोड़ी ना पाते, कोई निकालने का और भी तो तरीका होगा इनको। ठीक है, तो वो तरीका भी देख लो। जीरो से अधिक तो सारे ही तीस आ जाने हैं, दस से अधिक निकालना है इस दो को माइनस कर दो, तीस में से दो को माइनस किया अट्ठाईस आ गया। बीस से अधिक निकालने हैं, कितने बचे? अट्ठाईस। कितने बचे? अट्ठाईस। अट्ठाईस में से इसे इस आठ को माइनस कर दो, बीस आ गया। ठीक है, तीस से अधिक निकालना है, तीस से अधिक निकालना है, कितने बचे हमारे पास? बीस बचे। बीस में से इस पंद्रह को माइनस कर दो, कितना आ गया आपका? पांच आ गया। फिर किस तरह क्या निकालना है? चालीस से अधिक, कितने बचे हैं? पांच। पांच में से इस दो को माइनस कर दो, हमारे पास तीन आ गया। ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत आपको है नहीं, कोई दिक्कत है नहीं। हमारे बात ये समझ में आनी चाहिए कि संचयी बारंबारता दो प्रकार की होती हैं। एक आपकी से कम संचयी बारंबारता, जिसको हमने निकालना यहाँ पर सीख लिया था, ये वाली संचयी से कम, ये से कम संचयी बारंबारता ही है। एक आपकी से अधिक संचयी बारंबारता, से कम में वर्ग की ऊपरी सीमा काम में आती है और से अधिक में वर्ग की निचली सीमा काम में आती है। बात समझ में आ गई? जब हमको से कम से बात करनी है तो हम स्टार्टिंग से स्टार्ट हो जाएँगे, एक एक संचयी बारंबारताओं को जोड़ते जाएँगे और हम काम आगे बढ़ाते जाएँगे। जब हमें से कम संचयी बारंबारता निकालनी है तो हम एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। ये हमने दो लिया, अब इनको जोड़ते जाओ, दो प्लस आठ दस, दस प्लस पंद्रह पच्चीस, पच्चीस प्लस दो सत्ताईस, सत्ताईस प्लस तीन तीस। ये क्या निकल गई आपकी से कम संचयी बारंबारता निकल गई। से अधिक संचयी बारंबारता निकालनी है तो जस्ट उल्टा करेंगे, इसमें हम जोड़ते गए थे उसमें हम घटाते जाएँगे, पर किसमें से घटाना है, सबसे बड़े वाले में से। तो जीरो से अधिक ये सारे होंगे, मतलब तीस। अगला पद चाहिए तीस में से दो को घटा दो मतलब अट्ठाईस। अगला पद चाहिए अट्ठाईस में से आठ को घटा दो मतलब बीस। अगला पद चाहिए बीस में से पंद्रह को घटा दो मतलब पांच। अगला पद चाहिए पांच में से दो को घटा दो मतलब तीन। बात समझ गए? तो से कम निकालना है तो हम नीचे से स्टार्ट करेंगे, वर्ग की ऊपरी सीमा को काम में लेंगे और बारंबारताओं को जोड़ते हुए आगे बढ़ जाएँगे। से अधिक निकालना है तो हम सबसे बड़ी बारंबारता से स्टार्ट करेंगे, फिर उसमें से प्रत्येक बारंबारता को आ, से अधिक निकालना है तो हम सारी बारंबारताओं के योग से स्टार्ट करेंगे और प्रत्येक बारंबारता को माइनस करते जाएँगे करते जाएँगे और से अधिक संचयी बारंबारता हम बना लेंगे। क्लियर है? ये दोनों चीजें हमें अच्छे से समझ में आनी चाहिए कि से कम में ऊपरी सीमा, से अधिक में निचली सीमा काम में आती है। अब एक दो सवाल करते हैं जिससे आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाए कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं। एक दो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे आपको थोड़ा सा बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगी कि इनको इंप्लीमेंट कैसे करते हैं। देखो, किसी स्कूल की कक्षा 10 की इक्यावन लड़कियों की ऊंचाई का एक सर्वेक्षण किया गया जो निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए। ये 140 सेंटीमीटर से कम की चार लड़की हैं, 145 से कम की 11 लड़की हैं, ऐसे एक टेबल आपको मिल गई, टोटल आपकी इक्यावन लड़कियाँ हैं। हमसे क्या पूछा गया है? हमसे माध्यक ऊंचाई पूछी गई है। माध्यक ऊंचाई निकालने के लिए पहले माध्यक वर्ग निकालना पड़ेगा। माध्यक वर्ग निकालने के लिए पहले ये वर्गीकृत बारंबारता बंटन तो हो, ये तो वर्गीकृत बारंबारता बंटन है ही नहीं। तो पहला काम क्या करोगे, इसको वर्गीकृत बारंबारता बंटन में कन्वर्ट करोगे। पहला काम क्या करेंगे, इसको वर्गीकृत बारंबारता बंटन में बदलेंगे। अब कैसे बदलें ये देखो।
लगता है नहीं लिख पाएँगे इससे, टेबल को छोड़ो फिर। ठीक है, क्या करें, जो सेकम संचयी बारंबारता आपको दे रखी है इसको पहले वर्गीकृत बारंबारता बंटन में बदलना पड़ेगा, तभी जाके हम माध्यिका निकाल सकते हैं। तो कैसे बदलें? ये आपका आ गया वर्ग, ये क्या आ गया, वर्ग आ गया। ठीक है, क्या था, से कम में वर्ग की ऊपरी सीमा काम में आती है। से कम संचयी बारंबारता में वर्ग की ऊपरी सीमा काम में आती है, मतलब ये सारी की सारी बारंबारता वर्ग की ऊपरी सीमा का जाकर निर्माण करेंगी। तो आपका जो वर्ग बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, कुछ ऐसा हमारा वर्ग अंतराल बनेगा। ये सारी की सारी वर्ग की ऊपरी सीमा को जाकर बना देंगी। ऐसा ही हमने किया था अभी, बात समझ गए? सेकम संचयी बारंबारता जो है वर्ग की ऊपरी सीमा को प्रयोग में लेती है, तो ये सारे के सारे नंबर वर्ग की ऊपरी सीमा को बना देंगे। निचली सीमा का क्या, तो देखो ये इसकी निचली सीमा डायरेक्ट जाके बन जाएगी, यहाँ तक कोई तकलीफ हमें नहीं आएगी, कोई दिक्कत नहीं है। वर्ग की ऊपरी सीमा हमें मिल गई और निचली सीमा क्या होती है, ये, ये जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट होगा, जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट होगा, जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ, जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हुआ। सवाल आता है पहले वाले का कि इसकी निचली सीमा क्या होगी। हमें इसकी कोई भी निचली सीमा नहीं दी गई है, तो आप इसको सीधा लिख सकते हो 140 से कम। कोई निचली सीमा हमें इसकी नहीं दी गई है, दी गई होती तो हम लिख देते, वरना सीधो सीधा लिख दो 140 से कम। ठीक है, कोई दिक्कत? ये जो नंबर दे रखा है ये क्या है, से कम संचयी बारंबारता हमको दी गई है, तो ये जो नंबर है ये आपकी संचयी बारंबारता है। ये क्या है, संचयी बारंबारता है। क्या क्या लिख रखा है, चार, ग्यारह, उनतीस, चालीस, छियालीस और इक्यावन। कैसे पता लगा मुझे ये से कम संचयी बारंबारता है? क्योंकि साफ साफ लिखा हुआ है। ये मुझे कैसे पता लगा कि ये जो नंबर लिखा हुआ है ये संचयी बारंबारता है, ये बारंबारता नहीं है? क्योंकि मुझे टेबल से कम संचयी बारंबारता की दे रखी है, तो ये संचयी बारंबारता ही है। अब देखो मुझे क्या क्या चाहिए।
अब मुझे क्या क्या चाहिए? माध्यिका निकालने के फॉर्मूले में एक तो आएगा L, एक आएगा n upon two, एक आएगा माइनस सी एफ़। एल मुझे पता लग जाएगा, n upon two में निकाल लूँगा, सी एफ़ मुझे पता लग जाएगा, एच का मान मुझे पता लग जाएगा वर्ग, वर्ग अंतराल। पर एक चीज और है, मैं एफ से गुणा कर, एफ से भाग देता हूं। एफ क्या होता है? माध्यिका का फॉर्मूला क्या है? माध्यिका का फॉर्मूला कुछ ऐसा है, L plus N upon two minus C F upon F गुणा एच। ये आपका माध्यिका का फॉर्मूला है, ठीक है। एल जैसे ही माध्यिका वर्ग निकालूँगा निम्न सीमा मिल जाएगी, एन अपॉन टू मुझे मिल ही जाएगा, सी एफ का मान मिल जाएगा पहले वाले वर्ग की क्या कहते हैं संचयी बारंबारता, पर एफ का मान मुझे नहीं मिलेगा क्योंकि कहीं भी इसमें बारंबारता नहीं लिखी गई है। तो अब मेरा काम है बारंबारता निकालना। कैसे निकालूं? देखो, जो स, सं, से कम संचयी बारंबारता कैसे बनाते हैं, नीचे से स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहले बारंबारता लिखी है वो तो इसी वर्ग की बारंबारता रही होगी। अगला पद कैसे निकालूं? इस 11 में से 4 को माइनस कर दो, 11 माइनस चार बराबर सात, ठीक है। अगला पद कैसे निकालूं? 29 में से 11 को माइनस कर दो, 29 माइनस ग्यारह बराबर अट्ठारह। अगला पद कैसे निकालूं? 40 में से 29 को माइनस कर दो, मतलब 11। अगला पद कैसे निकालें? 46 में से 40 को माइनस कर दो, मतलब 6। नेक्स्ट पद इक्यावन में से 46 को माइनस कर दो, मतलब कि 5, ठीक है। ये आपकी आ गई है, ये क्या आ गया है आपका बारंबारता, एफ का मान आपको मिल गया। ये क्या मिल गया आपको? एफ का मान मिल गया, ठीक है। वर्ग अंतराल आपको मिल गए, संचयी बारंबारता आपको मिल गई, एफ का मान आपको मिल गया। अब आपको पूरी की पूरी टेबल तैयार है माध्यिका निकालने के लिए। एक काम और कर सकते हो, अगर आपको क्रॉस चेक करना हो, जर लिखने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, क्रॉस चेक करना हो कि सारी कैलकुलेशन आपकी सही है नहीं, तो इस एफ से, ये आपका एफ है, इस एफ से सी एफ बनाकर, इस एफ से सी एफ एक बार और बनाकर देख लो, वैल्यू सारी टैली कर गई तो आपका कैलकुलेशन एकदम सही है, कुछ ऊपर नीचे हो गया तो सही कर लेना। सी एफ कैसे बनाऊँगा, देखो ये चार है, इस चार को सात में जोड़ूँगा ग्यारह आएगा, ग्यारह को अट्ठारह में जोड़ूँगा उनतीस आएगा, उनतीस को ग्यारह में जोड़ूँगा चालीस आएगा, चालीस को छह में जोड़ूँगा छियालीस आएगा, छियालीस को पाँच में जोड़ूँगा इक्यावन आएगा। क्या सी एफ और सी एफ समान है? एकदम समान है। चार चार ग्यारह ग्यारह उनतीस उनतीस चालीस चालीस छियालीस छियालीस इक्यावन इक्यावन, मतलब जो बारंबारता मैंने निकाली है वो एकदम सही निकाली है, कुछ भी गलती उसमें नहीं है।
ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब माध्यिका निकालते हैं। माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले मुझे चाहिए एन अपॉन टू। एन का मान कितना है? इक्यावन अपॉन टू मतलब पच्चीस पॉइंट पाँच। पच्चीस पॉइंट पाँच आ गया। अगला स्टेप क्या चाहिए? सी एफ। सी एफ क्या होता है? माध्यिका वर्ग की संचयी बारंबारता। तो माध्यिका वर्ग कहाँ मिलेगा? 25.5 से बड़ी जो संचयी बारंबारता जिस वर्ग में पड़ेगी वो मेरा माध्यिका वर्ग होगा। ढूंढो, 25.5 से बड़ी ये वाली है, तो ये है आपका माध्यिका वर्ग। माध्यिका वर्ग मिल गया आपको, तो अब क्या क्या मिल जाएगा? एल कितना है? माध्यिका वर्ग की लोअर सीमा 145 और एन बाई टू मुझे मिल ही गया है। सी एफ, सी एफ क्या है? माध्यिका वर्ग से पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता 11। और क्या चाहिए? एफ चाहिए। एफ क्या है? माध्यिका वर्ग की बारंबारता मतलब 18। और क्या चाहिए? एच। एच का मान कितना है? एच का मान है 5 सेंटीमीटर। ठीक है, बात समझ में आ गई? बहुत धीमी स्पीड से हम चले हैं तो उम्मीद कर रहा हूं आप समझ गए होंगे। अब तो वैल्यूज पुट करनी है, कुछ नहीं करना। वैल्यूज पुट कर दो। एल का मान कितना है? 145, एन अपॉन टू का मान है 25.5, माइनस सी एफ कितना है 11, एफ कितना है आपका 18, एच का मान कितना है 5। सॉल्व करो, 145 14.5 गुणा 5 प्लस 18, आगे सॉल्व करो 145 प्लस, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक? इतनी लंबाई इसकी माध्यिका रही होगी 149.03 इतनी इसकी माध्यिका निकलेगी जब आप इसको सॉल्व करोगे। अगर आपको ऊंचाई सेंटीमीटर में दे रखी है तो ये भी इसका मात्रक जो आएगा वो भी आपको सेंटीमीटर ही लिखना है। कुछ क्लियर हुआ? समझ गए सेकम से कैसे निकालने हैं? इंपॉर्टेंट स्टेप सिर्फ इतना सा है कि ये वर्ग कैसे बनाओगे। वर्ग बनाना बहुत आसान है। सेकम जो है वो ऊपरी सीमा बनाएगा, ऊपरी सीमा बना दो, निचली सीमा निकाल दो, ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सी एफ आपको मिल गया। सी एफ से बारंबारता निकालनी है, एक एक स्टेप को माइनस करते चलो। चार को यहाँ रख दो, ग्यारह में से चार माइनस करो सात आ गया, उनतीस में से ग्यारह माइनस करो अट्ठारह आ गया, चालीस में से उनतीस माइनस करो ग्यारह आ गया, छियालीस में से चाइना चालीस माइनस करो छः आ गया, इक्यावन में से छियालीस माइनस करो पाँच आ गया। क्लियर है? ठीक है, एक क्वेश्चन हम और करते हैं इसी तरह का, तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा।
ये है क्वेश्चन नंबर तीन आपकी प्रश्नावली 14.3 का। ये आपको थोड़ी सी क्लैरिटी और देगा। देखो, एक जीवन बीमा एजेंट 100 पॉलिसी धारकों की आयु के बंटन को निम्नलिखित आंकड़े ज्ञात करता है। कितने प्रेक्षण है? 100। मतलब जो बारंबारताओं का जो योग आएगा वो 100 निकलेगा, या संचयी बारंबारता जो एंड में बनेगी वो 100 ही बनेगी। माध्यक आयु परिकलित कीजिए यदि पॉलिसी केवल उन्हीं व्यक्तियों को दी जाती है जिनकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो, ठीक है, परंतु 60 वर्ष से कम हो। इन दोनों लाइन को भी समझो, आयु 18 वर्ष से अधिक हो या 60 वर्ष से कम हो, ठीक है। अब देखो मुझे क्या दे रखा है, मुझे दे रखा है से कम, तो ये क्या है? संचयी बारंबारता है। मुझे निकालनी है माध्यक, मतलब माध्यिका निकालनी है, मुझे वर्ग अंतराल में इसको बदलना पड़ेगा। कैसे बदलूं? यहां मैंने ले लिया वर्ग अंतराल, ये क्या ले लिया? ये मैंने ले लिया वर्ग अंतराल। कैसे बनाऊं? से कम संचयी बारंबारता वर्ग अंतराल की ऊपरी सीमा का निर्माण करती है, तो इन सबको ऊपरी सीमा में बदल दो। एक रहेगा 20, एक रहेगा 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 और 60। ये क्या है आपकी ऊपरी सीमा सबकी बन गई। निचली सीमा कैसे निकालोगे? निचली सीमा आसान है, ये 25 इसकी निचली सीमा है, ये 30 इसकी है, 35 यहाँ पर आपको मिल गई, 40 यहाँ पर मिल गई, 45 यहाँ पर मिल गई, 55 यहाँ पर मिल गई, 55 क्यों मिली? 50 मिली, और 55 यहाँ पर मिल गई। ठीक, 60 साल से ऊपर वालों को इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं बेचनी है तो 60 से ऊपर जाएगा नहीं। एक इन्फॉर्मेशन हमें और दे रखी है, लास्ट वाले केस में मुझे नहीं पता था कि 140 लोअर लिमिट पे कहाँ पे जा रहा है। मुझे लास्ट वाले क्वेश्चन में ये नहीं पता था कि 140 और कितना नीचे जाएगा, पर इस केस में मुझे यह पता है कि मैं 18 से कम को नहीं बेच सकता, तो ये मेरा यहाँ पर 18 आ जाएगा। बात क्लियर है? मैं 18 से कम को नहीं बेच सकता, तो ये मेरा यहाँ पर 18 आ गया। वर्ग अंतराल मुझे मिल गया। अब मुझे क्या दे रखा है? ये संचयी बारंबारता है। ये क्या दे रखी है? ये है आपकी संचयी बारंबारता। इसकी वैल्यूज भी पुट करो, क्या है? दो, छह, चौबीस, पैंतालीस, seventy eight, eighty nine, ninety two, ninety eight और हंड्रेड।
बात क्लियर है? वर्ग अंतराल मैंने बना लिया और संचयी बारंबारता मुझे दे रखी थी। एक चीज की रिक्वायरमेंट और है बारंबारता की। अगर बारंबारता भी मुझे मिल गई तो मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, मतलब एफ। ये कैसे निकालें? सर बहुत आसान है, माइनस करते चलो एक एक को, हमको मिलती जाएगी। कैसे माइनस करूं? देखो दो से स्टार्ट किया, दो आ गया, छह में से दो को माइनस करोगे चार आ गया, चौबीस में से छह को माइनस करोगे अट्ठारह आ गया, फिर पैंतालीस में से चौबीस को माइनस करोगे तो इक्कीस आ गया, अठहत्तर में से पैंतालीस को माइनस करोगे तीन, तैतीस आ गया, एटी नाइन में से सेवेंटी एट को माइनस करोगे तो ग्यारह आ गया, नाइन्टी टू में से एटी नाइन को माइनस करोगे तो तीन आ गया, नाइन्टी एट में से नाइन्टी टू को माइनस करोगे सिक्स आ गया, और हंड्रेड में से नाइन्टी टू को करोगे टू आ गया। क्या मेरा कैलकुलेशन सही है? एक तरीका है, एफ से वापस सी एफ बनाकर देख लो, अगर कुछ गलती होगी तो हाथों हाथ पकड़ में आ जाएगी। देखो ये दो आ गया, दो प्लस चार छः आ गया, छः प्लस अट्ठारह चौबीस आ गया, चौबीस प्लस इक्कीस पैंतालीस आ गया, पैंतालीस प्लस तैंतीस आपका सेवेंटी एट आ गया, सेवेंटी एट प्लस ग्यारह एट्टी नाइन आ गया, एट्टी नाइन प्लस तीन नाइन्टी टू आ गया, नाइन्टी टू प्लस सिक्स आपका नाइन्टी एट आ गया, और नाइन्टी एट प्लस टू आपका हंड्रेड आ गया। क्या दोनों मैच कर रहे हैं? परफेक्टली मैच कर रहे हैं, कैलकुलेशन एकदम परफेक्ट है, इसको हटा दो। क्लियर है? क्या मेरी बात आपकी समझ में आ रही है? क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हो? ठीक है, अब क्या चाहिए? अब तो बहुत आसान है, अब तो बहुत ही आसान है। माध्यिका कैसे निकालते हैं? माध्यिका हम निकालते हैं L plus N upon two minus C F upon F गुणा एच। सारी वैल्यूज निकालो। एन अपॉन टू का मान कितना आएगा? सौ बटे दो बराबर पचास। सबसे पहला काम माध्यिका वर्ग देखो। माध्यिका वर्ग कहाँ मिलेगा? जिस वर्ग की संचयी बारंबारता पचास से जस्ट ज्यादा है वहां मिलेगा। कहां पर है? ये रहा, ये आपका आ गया माध्यिका वर्ग। और क्या क्या इंफॉर्मेशन आ गई? ये आपका एल बन गया, ये आपका एफ बन गया, ये आपका सी एफ बन गया। ठीक है, देखो क्या क्या मिल गया मुझे। एल का मान मिल गया मुझे, सी एफ का मान मिल गया मुझे, एफ का मान मिल गया, और एच का मान तो मुझे पता ही है पहले से। एल कितना है? पैंतीस, फोर्टी फाइव, थर्टी थ्री। एल है आपका पैंतीस, ये है फोर्टी फाइव, ये है थर्टी थ्री, और एच तो आपका पाँच था। ठीक है, यही है पाँच था, थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और थर्टी थ्री। अब वैल्यूज पुट कर दो।
एल का मान 35, एन बाई टू पचास, सी एफ पैंतालीस बटा एफ तैतीस गुणा पाँच, कितना मिलेगा? पैंतीस प्लस पाँच गुणा पाँच अपॉन तैतीस, मतलब पैंतीस प्लस पच्चीस अपॉन तैतीस। ठीक है, ये आपको मिलेगा पैंतीस plus zero point seven five seven five को सेवेंटी सिक्स कर लेना और आपका आप आंसर आएगा पैंतीस पॉइंट सेवेंटी सिक्स। कितना आंसर आएगा? पैंतीस पॉइंट सेवेंटी सिक्स। क्या मात्रक है? वर्ष। तो यहाँ भी मात्रक क्या निकलेगा? वर्ष। बात समझ पा गए? इंपॉर्टेंट चीज है कि से कम से आपको वर्ग अंतराल निकालना है और संचय बारंबारता से बारंबारता निकालनी है। आसान है क्योंकि हमें ये पता है कि से कम जो है ऊपरी सीमा बनाएगा और संचयी बारंबारता से बारंबारता निकालने के लिए एक एक को माइनस करते चलो। क्लियर? तो ये थे आपके दो क्वेश्चन जो से कम संचयी बारंबारता से जुड़े हुए थे। हमने काफी डिटेल डिटेल में इनके ऊपर डिस्कशन किया है। एक बार आप क्वेश्चन को देख लो, फिर भी कोई आपका डाउट है तो बताओ।
ठीक है, समझ आ गया? बस इस पूरे क्वेश्चन में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि जब हमने संचयी बारंबारता पढ़ी थी, मतलब जब हमने माध्यिका को पढ़ा था या जब हमने बहुलक को पढ़ा था, तब हमने एक चीज को डिसाइड किया था कि ये जो सारे फॉर्मूले हैं वो उसी वर्गीकृत बारंबारता बंटन के लिए अप्लाई होंगे जहाँ पर वर्ग अंतराल सभी का समान होगा। क्या पढ़ा था हमने कि ये माध्यिका और बहुलक के फॉर्मूले उसी जगह काम आ सकते हैं जहाँ पर वर्ग अंतराल समान हो। तो क्या इस क्वेश्चन में वर्ग अंतराल सभी का समान है? इसका पाँच है, इसका पाँच है, इसका पाँच है, पाँच है, पाँच है, पर यहाँ पर वर्ग अंतराल दो है। क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है कि 18 से कम नहीं ले सकते, पर हमारा फॉर्मूला असमान वर्ग अंतराल पर काम नहीं करेगा, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको असमान से समान बनाएँगे। कैसे? हम फिर भी इसको लेंगे 15 से ही, हम फिर भी इसको 15 से 20 ही लेंगे। क्यों? क्योंकि 18 से कम वाले को नहीं देनी है, मतलब 15 से 18 के बीच में कोई डेटा तो आना है नहीं, 15 से 18 के बीच में कोई डेटा नहीं आना है, फ्रीक्वेंसी में कोई फर्क हमारा पड़ने वाला नहीं है। पर ऐसा करने से हमारा जो है असमान वर्ग अंतराल से समान वर्ग अंतराल में कन्वर्जन हो जाएगा। इसलिए मैंने एकदम लास्ट में जाके इसको चेंज किया है ताकि हमें याद रहे कि हमने ऐसा क्यों किया है। क्लियर है? तो अब मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि से कम संचयी बारंबारता क्या होता है, से कम संचयी बारंबारता से वर्गीकृत आवर्त, क्या कहते हैं, वर्गीकृत बारंबारता बंटन किस तरह से बनाया जाता है और माध्यिका हम कैसे निकालते हैं। एक दो क्वेश्चन और हैं हमारे जिनको हम सॉल्व करते हैं और उसके साथ आपकी जो प्रश्नावली 14.3 है वो फिर फिनिश हो जाएगी। ठीक है, ये है आपका प्रश्नावली 14.3 का क्वेश्चन नंबर टू। ध्यान से पढ़ो। नीचे दिए गए, नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक 28.5 है, ये हमको दे रखा है, तो x और y के मान ज्ञात कीजिए। मतलब जो आपकी फ्रीक्वेंसी है, बारंबारता है, उसमें दो पैरामीटर गायब हैं, एक यहाँ पर x आ रहा है और एक यहाँ पर y आ रहा है। इनके मान हमें निकालने हैं और माध्यिका हमें पहले से दे रखी है। माध्यिका का मान क्या है, पहले से हमें पता है कि माध्यिका जो है हमारी वो है 28.5। तो इससे क्या क्या चीज पता मुझे लग जाएँगी, इससे मुझे माध्यिका वर्ग पता लग जाएगा। क्यों? अरे बाबा, जो 28.5 जिस वर्ग के अंदर पाया जाएगा वही तो मेरा माध्यिका वर्ग होगा। तो 28.5 इस वर्ग के अंदर मेरा पाया जाएगा। ये मेरा माध्यिका वर्ग आ गया, ये मेरा माध्यिका वर्ग आ गया। ठीक है, और माध्यिका निकालने के लिए और क्या चीज चाहिए, संचयी बारंबारता चाहिए। संचयी बारंबारता भी निकाल दो। कैसे निकालोगे संचयी बारंबारता? बहुत आसान है।
ये पाँच आ गया, अगले इसमें पाँच को x से जोड़ दो, x प्लस पाँच आ जाएगा, अगले में x प्लस पाँच को बीस से जोड़ दो, x प्लस पच्चीस आ जाएगा, अगले में x प्लस पच्चीस को पंद्रह से जोड़ दो, x प्लस आपका चालीस आ जाएगा, अगले में y को भी जोड़ दो, x प्लस वाई प्लस चालीस आ जाएगा, अगले में पाँच को भी जोड़ दो, x प्लस वाई प्लस पैंतालीस आ गया। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए, संचयी बारंबारता निकाल ली, हमें x प्लस वाई के मान निकालने हैं। ध्यान से देखो, ये जो मान है, ये मान किसके बराबर होता है? ये बारंबारताओं के योग के बराबर होता है। ये जो मान है आपका संचयी बारंबारता की जो लास्ट एंट्री है वो बारंबारताओं के योग के बराबर होती है। क्या योग मुझे पता है? क्वेश्चन में मुझे साठ दे रखा है, अतः क्या बोल सकता हूं मैं? अतः मैं बोल सकता हूं कि x प्लस वाई प्लस पंद्रह का जो मान है वो मान आपका साठ, पंद्रह क्यों पैंतालीस, x प्लस वाई प्लस पैंतालीस का जो मान है वो आपका साठ के बराबर है। बात समझ गए? संचयी बारंबारता की जो लास्ट एंट्री आती है वो बारंबारताओं के योग को दर्शाती है। तो ये मान साठ के बराबर आ गया, मतलब x प्लस वाई का मान मुझे पंद्रह मिल गया। ये मेरा समीकरण नंबर एक हो गया है। X और y को निकालना है तो मुझे दो समीकरण चाहिए, एक समीकरण मुझे मिल गई, दूसरी समीकरण कहाँ से निकालूं? माध्यिका के मान से निकालो। माध्यिका कितना होगा? माध्यिका का मान होगा आपका L plus N by two minus C F upon F गुणा एच। वैल्यूज पुट करो, माध्यिका वर्ग मुझे मिल ही गया है। कैसे मिला? अगर माध्यिका 28.5 है तो जिस वर्ग में 28.5 पाया जाएगा वही वर्ग मेरा माध्यिका वर्ग होगा। L का मान 20, n अपॉन टू का मान x प्लस वाई प्लस पैंतालीस बटे दो, सी एफ इससे माध्यिका वर्ग से जस्ट पहले वाली आपकी संचयी बारंबारता x प्लस पाँच, ठीक है। F का मान कितना है? थोड़ी सी जगह कम पड़ेगी, इधर लिख लेते हैं इसको। L का मान है 20, n अपॉन टू का मान है x प्लस वाई प्लस पैंतालीस बटे दो, सी एफ कितना है आपका x प्लस पाँच अपॉन f का मान कितना है 20। वर्ग अंतराल क्या है आपका? वर्ग अंतराल है आपका 10, इसको आपने 10 से गुणा कर दिया। बात समझ में आ गया? वर्ग अंतराल है आपका 10, 10 को कहाँ लिखें?
देख पा रहे हो? लास्ट में दस है, उसको अभी हम सही कर लेंगे इधर लाके। ठीक है? एल का मान रख दिया एन अपॉन टू क्या होता है? संचयी बारंबारता की आखिरी एंट्री और इसको आप तीस भी लिख सकते हो सीधा। सीधा तीस भी लिख देते हैं, तब भी कोई दिक्कत हमें नहीं मिलेगी। ये बेटर है, ठीक है? X plus Y plus पैंतालीस का मान साठ के बराबर तो उसको सीधा तीस ही लिख दो। एक एक वैल्यू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके। एन अपॉन टू का मान क्या होगा? साठ बटे दो बराबर तीस। और एल का मान कितना है? एल का मान है आपकी निम्न निम्न सीमा मतलब बीस। और क्या चाहिए? सी एफ़ का मान कितना है? सी एफ़ क्या है? माध्यिका वर्ग से पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता। और क्या चाहिए? एफ़ एफ़ क्या है? माध्यिका वर्ग की बारंबारता मतलब 20 और एच कितना है? 10 अब सारी वैल्यूज़ उठाकर यहाँ पे रख दो। ये आपका आ गया 20 एन अपॉन टू कितना है? 30 माइनस सी एफ़ कितना है? एक्स प्लस पाँच एफ़ कितना है? 20 एच कितना है? 10 ठीक है? करेक्ट है? अगर आप x plus Y भी रखोगे, तब भी आपको बात सेम ही आनी है, फिर x plus Y में समीकरण मिलेगा, अब y वाला पद की ज़रूरत नहीं है, सीधा x में निकल जाएगा। माध्यिका का मान 28.5 इसको सॉल्व करो, कितना मिलेगा? ये मिलेगा 25 minus x upon two, zero से ज़ीरो कैंसिल हो गया। 20 को इधर लाऊँगा तो मुझे मिलेगा 8.5 बराबर 25 माइनस एक्स अपॉन टू। दो से गुणा कर दो, कितना आएगा? 8.5 गुणा दो बराबर 25 माइनस एक्स। तो ये 16 और एक सत्रह आ गया। सत्रह बराबर 25 माइनस एक्स। तो x का मान आ गया 25 माइनस सत्रह बराबर आठ। ठीक है? X का मान कितना आ गया? आठ आ गया। X का मान आठ है, समीकरण नंबर एक में वैल्यू पुट करो। समीकरण एक से। Y का मान कितना आएगा? पंद्रह माइनस आठ मतलब सात। हो गया क्वेश्चन सॉल्व? तो ये क्वेश्चन क्या है आपका? ऐसा एक एग्जांपल और आपको दिया गया, उसको आप खुद से सॉल्व कीजिएगा कि आपको माध्यिका पहले से दे रखी है, माध्यिका दे रखी है और दो बारंबारताएँ मिसिंग है, उनका मान हमें निकालना है। कैसे निकालोगे? माध्यिका से माध्यिका वर्ग का हमें पता लग जाएगा। माध्यिका वर्ग का पता लगते ही ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर पाएँगे। फॉर्मूला अप्लाई करने से एक्स और वाई दो जो बारंबारता मिसिंग है उनमें एक संबंध हमें प्राप्त हो जाएगा। एक चीज हमें और पता है कि संचयी बारंबारता की आखिरी एंट्री बारंबारताओं के योग के बराबर होती है, जिसको आप पैंतालीस साठ के बराबर कर देंगे तो x plus Y में एक समीकरण आपको यहाँ से मिलेगा, एक समीकरण इससे फॉर्मूले से मिलेगा और आप x और y का मान आसानी से निकाल लोगे। चलिए ये है आपकी प्रश्नावली 14.3 का आखिरी क्वेश्चन जो हम आज सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ो, क्या बोलता है कि एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाई निकटतम मिलीमीटर में मापी जाती है तथा प्राप्त आंकड़ों को निकट निम्नलिखित सारणी के रूप में निरूपित किया जाता है। पत्तियों की माध्यिक लंबाई हमको निकालनी है, ठीक है। वर्ग अंतराल हमें दे रखा है, बारंबारता हमें दे रखी है, माध्यिका हमें निकालनी है। देखने में बहुत आसान आपको लग रहा है, एकदम कोई तकलीफ नहीं है। ऐसे ही क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं। वर्ग अंतराल हमें दे रखा है, माध्यिका हमें दे रखी है, फॉर्मूला में मान रखो और आंसर निकाल दो। पर एक बात है, क्या बात है कि माध्यिका का फॉर्मूला वही काम करता है जहां पर वर्ग क्या कहते हैं आपका वर्गीकृत बारंबारता बंटन सतत हो। दो ही कंडीशन है, वर्ग अंतराल समान होना चाहिए, यदि समान नहीं है तो फॉर्मूला काम ही नहीं करेगा। पर ऐसे ज्यादा क्वेश्चन हमारे हैं नहीं, सिर्फ एक क्वेश्चन था जिसमें हमने वर्ग अंतराल को चेंज कर लिया। दूसरी कंडीशन है कि वर्ग वर्गीकृत बारंबारता बंटन सतत होना चाहिए, मतलब जहां से ये खत्म हुआ है वहीं से स्टार्ट होगा, जहां से खत्म हुआ है वहीं से स्टार्ट होगा, जहां से खत्म हुआ है वहीं से स्टार्ट होगा, ठीक है। अगर असतत वर्गीकृत बारंबारता बंटन है तो हमें सतत में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट करते हैं ये बहुलक वाले चैप्टर में हमने सीख लिया था, फिर भी एक बार आपको हल्का सा बता देता हूं। इन दोनों का जो अंतर है उसका डिफरेंस निकालो, मतलब 127 माइनस 126 करो, एक आ गया। क्या है ये? ये दोनों वर्गों के बीच का अंतर है। ये अगर 126 पे खत्म हो रहा है, अगला कहां से स्टार्ट हुआ? 127 से स्टार्ट हुआ। ये 35 पे है, अगला 136 पे हुआ, 144 से 145 पे हुआ, एक सौ तिरपन से एक सौ चौवन पे हुआ, एक सौ बासठ से एक सौ तिरपन पे हुआ। तो जितना अंतराल क्रिएट हो रहा है बीच में, जितना गैप है उस गैप को निकालो, गैप आपका एक आ गया। फिर क्या करो, इसमें दो का भाग दे दो तो आपको 0.5 मिल जाएगा। फिर क्या करोगे, ये जो नंबर लिखे हुए हैं इन सब में 0.5 को जोड़ दो, मतलब 126.5, 135.5, 144.5, 153.5, ये कितना आ गया आपका 162.5, 171.5 और 180.5। क्या किया, जो ऊपरी सीमा थी उस सब में इसको जो अंतर का आधा निकला इसको जोड़ दो और निचली सीमा में से 0.5 को माइनस कर दो। ऊपरी सीमा में 0.5 को जोड़ा, निचली सीमा में से 0.5 को माइनस कर दिया, क्या मिलेगा, यहां मिलेगा 117.5 और 126.5, तो इसके बराबर ही आना है, 126.5, 135.5, इसमें से माइनस करोगे 144.5, इसमें से माइनस करोगे एक सौ तिरपन पॉइंट पाँच, इसमें से माइनस करोगे एक सौ बासठ पॉइंट पाँच, एक सौ इकहत्तर पॉइंट पाँच। क्या अब ये सतत बारंबारता बंटन है? क्या अब दो वर्गों के बीच का जो गैप था वो खत्म हो गया? देखो 26.5 26.5 वहीं जहाँ से खत्म हुआ वहीं से स्टार्ट हो गया 35.5 35.5 44.5 44.5 सतत बारंबारता बंटन आपका बन गया। माध्यिका निकालने के लिए क्या चाहिए? वर्ग हो, बारंबारता हो, संचयी बारंबारता हो। वर्ग मिल गया, बारंबारता मिल गई, संचयी बारंबारता और बना दो। कैसे बनाओगे? जोड़ते चलो। तीन को तीन रखो, पाँच को तीन में जोड़ो, पाँच प्लस तीन बराबर आठ, नौ को आठ में जोड़ो, नौ प्लस आठ बराबर सत्रह सत्रह को बारह में जोड़ो, बारह प्लस सत्रह बराबर उनतीस उनतीस को पाँच में जोड़ो, चौंतीस को चार से जोड़ो और अड़तीस को दो से जोड़ो, चालीस आ गया। ठीक है, क्या सही है? चालीस पंक्तियों के बारे में पहले ज़िक्र किया गया था। संचयी बारंबारता की अंतिम एंट्री भी चालीस आई है तो मतलब हमारी कैलकुलेशन सही है। अब क्या करना है? सीधा फॉर्मूला, माध्यिका वर्ग निकालो। कैसे निकलेगा? एन अपॉन टू का मान है चालीस अपॉन टू मतलब बीस। बीस से बड़ी जो संचयी बारंबारता है वो जिस वर्ग में है वो आपका माध्यिका वर्ग है, बीस से बड़ी है उनतीस। तो ये जो है ये मेरा माध्यिका वर्ग आ गया है। ये आपकी एल बन जाएगा लोअर लिमिट, ये आपका एफ बन जाएगा, इसके ऊपर वाला आपका सी एफ बन जाएगा। बस अब सिंपल फॉर्मूला लगाना है और मान रख दो, बस कुछ नहीं करना। माध्यिका L plus N upon two dot C F upon F गुना एच। ठीक है, वैल्यूज पुट करो। एल कितना है? 145, एन अपॉन टू बीस, पहले वाली बा, संचयी बारंबारता सत्रह, बारंबारता बारह, एच एच कितना है? पहले था आपका आठ, अब बन जाएगा आपका नौ। ये कितना हो जाएगा? माइनस करोगे 126 में से 117 माइनस करोगे आपका नौ। अब आपका वर्ग अंतराल बन गया है नौ। ठीक, क्लियर? बस अब तो सॉल्व कर लो। 145 प्लस तीन कैंसिल किया, ये चार बार चला गया, ऊपर तीन आ गया, मतलब 145 प्लस नौ अपॉन चार, मतलब 145 प्लस दो दो पाँच, मतलब एक सौ सैतालीस पॉइंट टू फाइव। ठीक है, 145 क्यों लिखा मैंने? 144.5 लिखूँगा ना। अरे लोअर लिमिट तो चेंज हो गई है भाई। नौ अपॉन चार जब मैं करूँगा तो मुझे मिलेगा टू आठ, वन ज़ीरो टू और फाइव। ठीक है, सॉल्व करो। ये आपका आया पाँच सात one forty six point seven five M M. Correct है, ऐसी ही गलतियाँ इन क्वेश्चंस में होती हैं। नॉर्मली हम या तो क्या करते हैं, असतत से सतत नहीं बनाते, सतत बनाने के बाद वर्ग अब हमारा ये वाला बन गया है, इस वर्ग से मुझे कोई लेना देना नहीं है, तो एल का मान ये नहीं होगा, इसको आप सही कर लो, एल का मान ये नहीं होगा, एल का मान ये होगा, ये मेरा एल है। क्लियर? तो ये था हमारा प्रश्नावली 14.3 का आखिरी क्वेश्चन। इसके बाद सिर्फ इसमें एक छोटी सी प्रश्नावली आपकी बची है 14.4, जिसमें से कम संचयी बारंबारता और से अधिक संचयी बारंबारता के ग्राफ बनाने हमें सीखने हैं और ग्राफ से माध्यिका निकालने हमें सीखनी है। ठीक है, तो फिर आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं कल शाम को पाँच बजे, और कल की क्लास में होपफुली शायद आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाना चाहिए।